नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका फिर से एक और नहीं वीडियो में दोस्तों आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कैसे आप Facebook पर follower को दिखाएंगे लाइक आप अपने Facebook profile को open करते हैं तो आपको कुछ इस तरीके का इंटरफीस देखने को मिलता है आपको अपने profile पर कोई भी follower देखने को नहीं मिलते हैं जैसा कि आप screen पर देख सकते हो आपको दो screen source screen पर देखने को मिल रहे हैं एक तरफ आपको followers दिखाई दे रहे हैं दूसरी तरफ आपको यहाँ पर देखने को नहीं मिलते हैं तो अगर आप अपने profile पर follower को दिखाना चाहते हो तो आपको ऐसा कौन सा setting on करना है जिससे कि आप अपने follower को अपने profile पर show कराएंगे तो आप लोग हमारे साथ इस वीडियो में बने रहे हैं मैं बहुत ही easy तरीके से आपको बताऊंगा वो सब यहाँ पर देखने को मिल जाता है लेकिन यहाँ पर आपको follower का एक भी count आपको दिखाई नहीं पड़ेगा तो सबसे पहले दूस्तों आपको करना क्या होगा आपको facebook को open करना है facebook को open करने के बाद आपको अपने profile पर आना है जैसा कि मैं profile को open करके रखा हूं और नीचे की side देख सकते हो यहाँ पर मेरा post है और उपर की side में आता हूं तो यह आपको profile देखने को मिलता है और friend वाला जो section होता है उसके उपर आपको एक option मिल जाता है edit public details ठीक है तो यहाँ पर आपको edit public details पर क्लिक करना है अब जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे आपको थोड़ा सा wait करना है और आपके सामने एक नया interface open हो जाएगा कुछ इस तरीके से ठीक है तो यहाँ पर मैं कुछ इस तरीके से open कर लिया हूँ अब दूस्तों यहाँ पर आपको बहुत सारे option मिल जाते हैं जैसे profile picture हो गया cover photo हो गया ठीक है तो यहाँ पर आपका जो details रहता वह आपको सभी details देखने को मिल जाता है तो यहाँ पर आपको option मिलता है details का और यहाँ पर edit पर आपको click करना है उसके बाद में दोस्तों आपको यहाँ पर भी बहुत सारे option देखने को मिलेंगे यहाँ पर आपको थोड़ा सा scroll करना है और एकदम last में आना है नीचे की side यहाँ पर आपको एक followers का option मिल जाता है और यहाँ पर यह box अभी untick रहेगा तो यहाँ पर आपको tick कर देना है कुछ इस तरीके से तो चलिए मैं इसे tick कर देता हूँ जैसे मैं इसे tick किया उसके बाद में save का option मिलता है नीचे की side में आपको save वाले option पर click करना है अब जैसे ही दोस्तों यहाँ पर आप click करेंगे तो आपके सामने कुछ ऐसा interface open होगा यहाँ पर आपको एक icon show होने लगेगा और यहाँ पर लिखा हुआ भी आ जाएगा आपके जितने भी follower रहेंगे आपके यहाँ पर follower दिखाई दे रहें अभी और आप थोड़ा यहाँ बेग करेंगे तो अब आप यहाँ पर देख सकते हो मैं आपको फिर से refresh करके दिखा देता हूं और यहाँ पर refresh करता हूं और अपना profile open करता हूं यहाँ पर देखो मैं अपने profile पर क्लिक किया और नीचे की side scroll करता हूं तो यहाँ पर आप लोग देख सकते हो आपको follower देखने को मिल जाएंगे तो friends आप लोग भी क पसंद आई है वीडियो को like जरूर करना चैनल पर पहली बार हैं तो चैनल को subscribe जरूर करना